संते ताजुदिन बाबा का निन्यान विवा साला नावर्स मनाय शारा है जिसके तहत शहर में भी खासा उत्साह देखा जारा है बड़ा ताजबाग भी रोशनाई से चगमगा उठा है जिसका जायजा लिया हमारे सवदाताम मानने आए देखते हैं हमारी खास रिपोर्ट मे आप देख सकते हैं मेरे पीछे कितनी भीड है लोग का विश्वास और प्यार बाबा के लिए हद से जादा है और यहीं यहाँ पर लोग एक उमीद से आए हुए है कि एक बार बाबा के दर्शन हो जाएगे लेकिन कोवीट के रूल्स को फॉलो करने के लिए दरबार बंद कि बाबा के हम पहुंचे और यहां बाबा के दर्शन होंगे अभी उमीद तो है अब देखो सासन क्या करती है इसा है और बहुत दूर से आया है सिवनी चला इसा है इतनी दूर से आया आपने ताज नगरी देखा होगा तो कितना खुब शुरत लगा है बहुत अच्छा ल पर जाने कि दी जाये यह थो बाबा की प्रात्ना सुन सकते है लाले के आस्ताने पेपन लोग खड़े हैं और सारे शर्दालूओं को बाबा के 99 और्स के मुभारक बात देता हूं सेकंडिंग यह हैं कि महारस्ट गौवर्मेंट और केंदरी गौवर्मेंट की जो गाइड लेन है वो गाइड लेन के हिसाब से कैसा हजद बाबा ताजुद दिन ट्रस्ट काम कर रहा है रहा शर्दा का मामला शर्दा का मामला है पुलिस परशाशन और नाकपुर महानगर पाली का कलेक्टर जो महकमा है कि इससे कोई ऐसा महल ना किरेट हो इस बार नहीं करते वे आने वाले समय में करे शर्दा क्या आस्ता को ना ठेस पहुचे उसक इतने लोगक उमीद लेकर आ रहे हैं और दर्शन भी नहीं हो पाु रहे हैं आप लोग ऐसे हैंडल करोंगे और रिशान को क्योंकि आज ये बढ़ती जाएगी अब ये रुकने निवाली nasTF एविश और काहिए देश विदेश से जो लोग आते हैं उनको कम से कम दो दो लोगों को दर्शन करने का मौकत दिया जाए ऐसा रिक्वेस्ट कर रहे है और हमारी उनसे अभी बात चालू है अगर उनको रास्ता निकल जाता है तो एक से दो लोगों को अगर भेजने का सोचल डिस्टंस का पालन क करते वे अगर उन्होंने पर्मिशन दिया तो हम भेजेंगे हजारों और लाखों की तादात में लोग यहां पर मौझूद है सिर्फ एक ही उमिद से कि एक बार बाबा के दर्शन हो जाए हमारी मनोकामना है पूरी हो जाए हमारी दिल की बात बाबा तक पहुछ जाए लेक लेकिन क्या इस बात को पूरी करेगी सरकार यह तो वक्ती बताएगा लेकिन बाबा का दर्बार इतना खुब्सूरत सजा हुआ है कि जो भी यहां पर आ रहा है दो मिनिट के लिए थम जा रहा है और आखों में बाबा की तस्विर लेकर जा रहा है मसकार मेरा नमान इंग्डी सेंडीज में आप सभी का स्रागत करता हूँ निन्न में उस है और मैं ताज नगरी में पहुछ चुका हूँ और आप देख सकते हैं कितना खुबसूरत सजाया गया है और बस एकी बात की कमी है कि इस साल दर्शन नहीं होगे सबसे बड़ा दू लोगों में जजबात तो बहुत है कि बाबा के दर्शन हो जाएंगे लेकिन हम लोग मजबूर है परशाशन के आगे तो हम लोग ऐसा कुछ है नहीं कर सकते कि जिसमें परशाशन को तकलीव हो यह निन्मान वेबा है और मैं आप से पूछ इस बार क्या खास किया गया है इ लेकिन अभी कोरोना के वज़े से कोविट के वज़े से पैंडामिक के वज़े से हम लोग यह सब करने ही पा रहे हैं तो इससे भी और दस गुनाम इसको सुन्दर करते थे तो हमारी से कमिशनर साब से बात हुए कि हम लोग सवा उर्स जो है बहुत अच्छे से मनाएंगे जिसमें हम लोग ने सोचे कि हम लोग राष्ट्रपती जी को भी यहां बुलाने वाले सवे उर्स के लिए तो अभी परशाचन को देखते हुए अब जैसा चल रहा है बस थोड़ा बहुत उतना कर रहे है अभी उतना कुछ बहुत ज्यादा अच्छा नहीं बहुत अच्छ होगे बस उनसे मैं यह यह कहूंगा कि देखें पेंडामिक है और बाबा का यह दर्गा ऐसा है कि जो सर्व धर्म संभाव नहुजात के इस ट्रस्ट में भी नहुजात के नौ लोगर यहां पे हिंदू मुस्लिम सीक्षाई एक राष्टी एकता का परती के जो दर्गा तो म आप दूर से भी करेंगे दर्शन तो बाबाय कबूल करने मुझे बहुत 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 शुक्रिया मैं साथ जुड़ने के यह थे प्यारे घ्रान जी जिनको हम ऑक्सिजन में भी कहते हैं और मैं आपको ताजनगरी के दर्शन करवाते हो देख सकते कि कितनी खुब से तरी बार आएगा और इतनी खुब्सरों तरीके से यह सजाय गया है बाबा की दर्शन भली आपको बहुत दूर से होगे लेकिन जब जब आप यहां पर आओगे आपको बाबा बहुत करीम नजर आएगे मैं मान यहां से तो विदा और आप देखते रहेंगे इंडिय से न्यू सच दिखाए बिना चुपाए